हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Indian vehicle simulator 3D game में फार्मिंग मोड कैसे एक्टिवेट करें और गेहूं को मशीन से कैसे निकालें और ट्रैक्टर में कैसे लोड करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, जो आपके लिए बहुत ही काम की होगी। वीडियो को लास्ट तक देखें। गेहूं से ट्रॉली लोड कैसे करें? वन, फार्मिंग मोड में जाएं। सबसे पहले आपको गेम के फार्मिंग मोड में आ जाना है। यह मोड आपको खेतों में खेती करने और फसलों को उगाने की सुविधा देता है।
चल झूठा।
गेहूं उगाएं। अपने खेत में गेहूं उगाना शुरू करें। इसके लिए आपको सही बीज, खाद और पानी की जरूरत होगी। समय-समय पर खेत की देखभाल करें। ए वाहन चालू करें। अब आपको एआई वाहन, एआई व्हीकल को ऑन करना है ताकि वह गेहूं को लोड कर सके। इससे आपका काम थोड़ा आसान हो जाएगा। मशीन और ट्रॉली को ट्रैक्टर से जोड़ें।
चल झूठा।
एक ट्रैक्टर से मशीन, थ्रेशर या हार्वेस्टर को जोड़ें। यह मशीन गेहूं को काटकर दानों को अलग करेगी। दूसरे ट्रैक्टर से ट्रॉली को जोड़ें। ट्रॉली में गेहूं के दाने लोड किए जाएंगे। ट्रैक्टर सेटअप करें। अपने दोनों ट्रैक्टर को एक जगह खड़ा कर लें। यह सुनिश्चित करें कि मशीन वाले ट्रैक्टर और ट्रॉली वाले ट्रैक्टर सही पोजीशन में हों ताकि गेहूं को आसानी से लोड किया जा सके। गेहूं काटें और लोड करें। अब मशीन से गेहूं को काटकर दानों को अलग करें। ये दाने मशीन के जरिए ट्रॉली में लोड हो जाएंगे। एआई वाहन की मदद से यह काम ऑटोमेटिक हो जाएगा।
चल झूठा।
इस तरह आप Indian vehicle simulator 3D game में फार्मिंग मोड का इस्तेमाल करके गेहूं की खेती कर सकते हैं और उसे मशीन से निकालकर ट्रैक्टर में लोड कर सकते हैं। उम्मीद है यह जानकारी आपके लिए मददगार साबित होगी। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।